तो बाई जैसे कि इंटल 14 जनेरेशन के डेस्टॉप सी प्यूस अभी रिसेंट्ली लॉंच हुए थे हमने i9 4900 के और i5 14600 के ओपर डेडिकेट वीडियो बनाई थी कोई पीसी बिल्ड ने करा था मेरे को कॉमेंट सेक्शन में बहुत तुम लोगों ने लिखा वह या कोई पीसी बिल्ड कर दो मतलब कोई हिसाब किताब बढ़िया कर दो और जीटेश का ट्रेलर अभी ताज है लेकिन गेम पीसी के ऊपर 2026 में आएगी लेकिन पीसी आज ही ब यहरा संदर शापीची बिल्ड तुमारे सामने तुमने देखेंगे औल वॉइट पीसी औल ब्लेक पीसी या पर बना रहा का ब्लेक इन वीट पीसी अंदर से कॉम्पेलिट ब्लेक बार से गयेजल ना तगण बताना करें को कॉमेंट सेक्ट्चन में कैसा लगा अब सबसे बात कर लेते हैं इंटल को इनाइन 4900 के प्रोसेसर ने इसके अंदर यूज किया है जो हमारा 24 थ्रेड्स का प्रोसेसर है आज की डेट के साब से वीडियो को डेट चेक कर लिए ना बाद में और प्रोसेसर आ जाया और इंटल ने इस प्रोसेसर की प्राइसिंग बिल्कुल सेम रखिया आई 4900 के वाली 58-60,000 का आज की डिड में प्रोसेसर मिल जागा तो 3900 के लिए जोरती निया सीधा 4900 के लगाऊ और बाकी इस प्रोसेसर के बारे में अगर डिटेल में जानकर रीच है तो हमारी डेडिकेट वीडियो चेक कर सकते हो 4900 के उपर उसमां बहुत कुछ मिलेगा आपक और यह तकड़ा मदरबोर्ड है आउट अफ दे बॉक्स 12 जेनरेशन 13 जेनरेशन 14 जेनरेशन का सीप्यूए सपोर्ट करेगा मतलब अग्दम प्लगें प्ले वाला मामला कोई बायस वायस अपडेट का चक करनी और इस मदरबोर्ड के अंदर हमारे को आरोजी का लोगो मिल जाएगी और यह मदरबोर्ड सपोर्ट करता है वाइफाई 7 एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.4 मतलब एक्दम लेटस मामला और जब इतना फ्लैक्शिम मदरबोर्ड लगा रहे हो स्टोरेज एक्स्पैंशन में कोई दिक्कत ही नहीं है 5 M.2 के स्लॉट इसकेंदर आपको मिल तो प्राइजिंग भरपूरी मिलेगी 43,000 के आसपास का मदरबोड है आज की डेट में अब आपके चाहे प्रोसेसर की ठंडगो या PC बिल्डी के सुन दरता हो उसके अंदर AIO का बहुत बड़ा रोल होता है यहां पर हम यूज कर रहे हैं ASUS की तरफ से ROG Lusion 3 360 जो हमारा 360 mm जिसके अंदर हमारे को 3 ARGB फैंस मिल जाएंगे 120, 120 mm वाले और साथ में इस AIO का पंप है उसके अंदर मारे को LED डिस्पले मिलती है जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हो आर्मरी क्रेट सॉफ्टर के अंदर जाके डिफरेंट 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 रोजी के अन के लिए अगर आप अगर आपको खरीदना नहीं है और अपना लक ट्राय करना है तो आप इनके ग्लोबल गिववे में भी पार्डिसिपेट कर सकते हो जहां पे असुस का लेटर्स मदरबोर्ड और इंटल का i9 4900K तो आप जीच सकते हो बागे इंपोर्टेंट लिंक्स औ इस लिए अंदर लगा है एसुस टफ आर्टी एक सब्सक्राइब और जैसे कि इतना ग्राफिक्स काड़ है इतनी ज्यादा मेमरी के साथ तो गरम तो देखको हो गाई तो इसके अंदर हमारे को ट्रिपल फैन सेटम मिलता है यानि कि ठंडक को भी मिंटेंट रखेगा और य 1,95,000 के आसपास मिल जाएगा और यहां पर सब कुछ इतना जादा जादा लगा रहे है तो रैम भी जादा जादा लगानी बनती है यहां यूज कर रहे है कॉरसर की तरफ से डॉमिनेटर प्लाइडरम जो हमारी 24-24 GB की दो स्टिक्स हैं 48 GB टोटल राम है DDR5 7400 मेकाट स्पी 1000 के आसपास मिल लेगी और यह तना सारा भारी भरकम ताम जाम जो आप लगा रहे हो गड़ा ग्राफिक्स, कार्ड मादर बोर्ड यह सारी चीज़े इस सब को चलाने के लिए एक अच्छी पावर सप्लाई यहां पर चाहिए होगी तो यहां पर यहां यूज कर रहे हैं MSI क अगर पावर सप्लाई के बारे में कोई भी कनफ्यूजन है अगर आपको दो एंट इस पावर सप्लाई के प्राइजिंग हमारे को 18,000 के आसपास मिल जाएगी और जो इतना तकड़ा सारा ताम जाम जो हमने घटा गिया हो लगा होगा कि इसके अंदर बाई यह सुन्दर सी कैविनेट है इसके अंदर लगा होगे ना हम यहां पर यूज कर रहे हैं कॉरसर के तरफ से 5000 X RGB कैविनेट जो मारी पूरी वाइट कैविनेट है जिसके अंदर मारे को फ्रेंट में 3 RGB फैंस मिल जाएंगे और चारो तरफ ग्लास वाला मामला है लेफ्ट में फ्रेंट में ट के आसपास निकल का रहा है यहां पर उसके बाद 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 शिक्स का ओपन सीएल स्कोर जो हमारे जीप्यू के लिए होता है 321,000 जो मेरे को थोड़ा कम लग रहा था पता नहीं कम क्यों है उसके बाद 3D Mark Time Spy निकाला 30,000 टोटल स्कोर वहां पर जीप्यू स्कोर 35,000 के आस देखके मजा जाता है उसके बाद जीप्यू की ताकत देखने के लिए ब्लेंडर बेंचमार्क चला है 11,000 के आसपास कोड निकाल के देगा वाइसाब दैन अमने वीरे बेंचमार्क चला है पहले CPU टेस्ट किया 25,000 के आसपास कोड निकल गया उसके पाद जीप्यू का पूर 5,200 के आसपास तो बैंचमार्क के नंबर तुमने देगे एकदम बिल्कुल एकदम तावड तोड नंबर मतलब इस PC के अंदर आप कुछ भी कर सकते हो ultimate level की video rating करने हो 3D modeling rendering वाले काम करने हो productive task करने हो music production करना हो streaming करने हो कोई भी task किसी भी level तक का वाई वो सब इसके अं inclusion की जरूरत है इस PC को चलो फिर भी कुछ तो बात करेंगे तो यहां में स्टार्ट करें सबसे पहले वैलोडेंट से यहां में resolution हमारा 4K है settings रखे हमने high पे और यहां में i9 4900K लगा हूआ है तो fps वायसा 4K में हमारा को 500 plus fps मिल रहे हैं sometimes 600 also उसके अलाबा बागी सारे stats आपक को रखा है यहां पर very high पे मतलब सब कुछ highest मतलब कोई कमी नी चोड़नी और CS2 को पता नहीं बाई क्या हो गया यह इतना demanding game हो गया पहले CPU intensive हुआ करता था अब भाइसाब आप GPU memory consumption देको 10GB के आसपास जारी है 4K में और यहां पर RAM भी 14GB यूज हो रही है 250 average fps यहां पर हमारे fps मिल रहे हैं यहां पर देख सकते हो क्या बड़िया स्मूध gameplay 1490 लगाया उसके बाद भाया बात है क्या गेम टेस्ट की और RAM आप देख सकते हो और RAM से 16GB के आसपास तक यूज हो रही है GTA 5 जहां पर हमने बिल्कुल peak settings कर दी very high हो सकता था जहां पर ultra हो सकता था सब कुछ कर 4K resolution पर टेस्ट और यहां पर हमारे को peak fps मिल रहा है 180-187 fps मिलते हैं मारे को GTA 5 में उतने ही मिल रहे है इसके अंदर 170-180 परफॉर्मस निकाल के दे रहा है और मुझे लग रहा है इतने ज़्यादा fps मिल गया है कभी-कभी तो game stutter होने लग गई है तो मुझे लगता है कुछ overpower और वाला scene होगा गेम के रहा भाए साब मैं तो इतना चलने के लिए बनाई था और आगर आपने कुछ ऐसा overpowered PC बिल्ड कर लिया है और उसके अंदर को पुराने gaming titles खेल रहा है और उसके अंदर आपको stuttering का issue हो रहा है तो आप वी-sync on कर सकते और उससे game में stuttering का issue sort हो जाता यहां पर हमारे को 30 fps का difference मिल रहा है और भाई इस game के अंदर हमारे को 150-180 fps मिल रहा है दोनों scenario's में GPU VRAM 12GB के आसपास consume हो रही है और 16GB RAM देख रहा है मतलब 4K में gaming करने के लिए कितने resources चाहिए आपके system को उसके बाद Red Dead Redemption 2 यहां पर favor quality हमने कर दिया है यानि कि ultra settings है एक तरफ DLS is off है और दूसरी तरफ रखा है quality पे और RDR 2 में हमारे को 120 से लेके 150 fps मिल रहा है बाईसा 4K में ultra में मतलब देख रहो ना क्या तकड़े fps है बस वही बात है जितने जादा पैसा घर्चों को उत्ते बड़ी fps मिलेंगे फिर games के अंदर फिर हमने test किया Hogwarts Legacy यहां पर settings को रखा उससे उपर नहीं तो यहां बहुत जान निकाल दूँ है उसके बाद हम test कर रहे है God of War यहां पर settings को रखा है अल्ट्रा पर DLSS का सेनारियो भी आपके सामने है और test तो कर रहे है और God of War में भी 140 fps के आसपस raw performance में मिल रहा है और वहीं पर DLSS लगाने के बाद आराम से 180-190 fps अब यहां पर frame generation की बात ही नहीं हुई, frame generation की game तो भी आगे है अभी इतने तकड़ तकड़ fps मिल रहे है उसके बाद हम test कर रहे है last of us, resolution हमारा 4K पर यह preset रख का इल्टरा पर मतलब इससे उपर कुछ नहीं है और DLSS का सिनारियो सेम है last of us भी मैं कह सकता हूँ बाई काफी जाधा GPU intensive game है, यहां पर मारे को raw performance में 80-90 fps मिल रहा है, DLSS लगा के 30-40 fps का फर्क मिल रहा है, और एक चीज मैंने notice करी है, जितना महंगा GPU होता है उसके normal DLSS 2 में भी जाधा frame rate का boost मिलता है, सस्ते GPU में 8-10 fps का boost मिलता है, यहां पर महंगे में देख सकता हूँ 20-30 fps का boost है, उस अब 16-17 GB RAM consume हो रही है, और CPU की wattage 150 Watt तक power draw कर रहा है, उसके बावजयोद भी हमारे CPU temperatures 50-60 degrees के आसपास ही है, क्योंकि हमने AIO use कर रहा है, region 3-360 by, वो मतलब बहुत जबर्दस perform कर रहा है, उसके बाद same setting, same DLSS का scenario रखा है, लेकिन ray tracing को हमने high पे कर दिया है इस बार, और यहां 91-90 जा रहे है, और CPU temperature में अलेगी लेवली के थंड़क है, क्योंकि AIO बढ़ी है थंड़क पैदा कर रहा है, उसके बाद मैंने का GPU की जड़ा है, पूरी पूरी जान निकाल देते है, 4G में टेस्ट करने हैं, cyberpunk ultra settings में, DLSS एक तरफ off है, एक तरफ quality पर ray tracing रखे है, हमने off, और cyberpunk जैसे game में याप हमारे को 60 stable fps मिल रहा है, ultra settings पर, और वहीं पर DLSS frame generation लगाने के बाद, बागी सारी settings हमने same ही रखी थी, और ray tracing ultra लगाने के बाद में 40 stable fps मिल रहा है, यहाँ पता लगता है, कि वह ऐसा 4090 पर चीज है, 400 watt तक पावर रहा है, and 14-15 GB के आसपस हमारा GPU consume हो रहा है, और वहीं पर frame generation लगाने के बाद तो कह रहा है, यह लो, 100 fps ले लो, बाद, यह था में यह तरफ से पूरा PC build i9 4900K के साथ RTX 4090 मतलब एकडम latest आज की डेट में flagship PC build अब performance आपने इसकी देख ली जैसे number यह निकाल के दे रहा है, जैसे 4K में gaming करवा के दे रहा है, जीटे 6 तो मतलब एकडम मखन आख बंद करके आराम से चल जाएगी इसके उपर सब लिख दो, आपके सारी डिमांड पूरी करने को इश करेंगे और डिमांड पूरी करवाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन बहुल करो, मिलते नेक्स वीडियो अब तक के लिए, बाई